हेलो वेरिवन वेलकम टो और चैनल और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मलतेशन ओर पुपपलेशन इसके बारे में जानने का परियास करेंगे और बहुत ही इंपोर्टन्ट ठेवरी यह रहती है वेरी वेरी माल्टीजिन थियोरी है वो आपकी UPSC as well as UGC net paper 2 जोग्रफिक के लिए बहुत important रहने वाली है तो ये वीडियो आप जरूर लाज्ट तक देखें बिल्कुल भी स्कीप ना करें और इस चैनल को सब्सक्राइब की जरूर करें उसके साथ आप टेलीगराम चैनल पे भी जॉइन कर सकते हैं जोग्रफिक ज्यान के नाम से टेलीगराम चैनल है उससे चैनल पे आपको से इंपोर्डेंट हट कि आपको मैं समझाने का परियास करूंगा राइट तो सबसे पहले जो मालतिस इन थ्योरी पोपुलेशन है वह रोबर्ट थोमस मालतिस की द्वारा दी गई सैंटे सिक्टी टू सिक्टी सिक्स से लेकर 1834 तक इनका पिरियड रहा है आपका थोमस रोब तरके यह थिर्य बनाई थी तो पोपुलेशन के थियुरि यह फॉर्मिशन है उसमें एक लेंडम वार्क भी यह बनाती है क्योंकि आपके इससे पहले कोई भी आपके पॉपुलेशन की थिर्य एजच नहीं आई थी तो यह बहुत एंपोर्टन्ट थियोरी यहां पर को जनर्लाइज किया, उसक्के अकोडिन इन्हों ने ये पूरी थिओर، एक के त्रीकय से जनर्लाइज किया, इननों ने empirical अप्रोच जनरेट की और उसको Population की problem है, Population की problem को resultant देखा और उसके result के according ng study की, West European countries में, तो West European countries में इन्होंने ये जो भी आपकी empirical approach की population problem को देखते हुए और उसके रेजल्टेंट यह experience किया यहां पर यह चीजें rely करती है तो यह आपसे पुछा जा सकता है कि आपकी जो मालतिस की तेयोरी है वो कहां पर study करके आपकी बनाएगी तो यह इन्होंने study की थी वेस्ट एरोपेन कंट्रीज में अभी जो बुक है आपकी यह थियोरी किस बुक में पुपलीश होई यह इंपोर्टेंट बनता है तो यह आपकी ऐसे ओन प्रिंसीपल ओफ इसको आप स्टार लगा कर रख लें और यह डारेक्ट ट्रीट भी आप से क्योशन पूचा जा सकता है और यूजी से नेट के जो पेपर है उसमें काफी पूचा जा सका है तो ऐसी आउन प्रिंसीपल ओफ पॉपलेशन सेवंटी नाइट एट में आई आई आपसे से कोरोलोजिकल भी पूचा सकता है मेंस दफोलेंग भी पूचा सकता है तो इस तरह के से आप यह ध्यान रखे राइट मालतिस ने टू टाइपस ओफ चेक्स से यहां पर मेली रखे जो के आपके होल्ड कर सकें पॉपलेशन और रिशोर्स के लिमिट को तो इन्होंने ध्य को बढ़ा तो पॉजीट सेक्स में हिन्होंने यहीं का हंगर अगर होगी तो आपकी बढ़ेगी आपकी डिचीज अगर ज्यादा होंगी तो आपकी पंडेषए व्यखे बढ़े खिच से अगर चीज़ों को जोड़ कर चलेंगे तो आपके लिए बेटर understanding provide करेंगे दूसरा अगर बात करें तो आपकी preventive check तो preventive check क्या कहती है आपकी जो birth rate है उसको कम करें ठीक है यहाँ पर death rate को बढ़ाने के बात कर रहे हैं यहाँ पर आपकी birth rate को कम करने के बात कर रहे हैं lower की कर रहे हैं तो इसको कैसे करें एक तो family planning के द्वारा कर सकते हैं postpone of marriage के द्वारा कर सकते हैं या sellipathy के द्वारा कर सकते हैं इनके थुरू हम जो आपकी preventive check लगा सकते हैं और birth rate को कम कर सकते हैं तो यह इन्हों ने दो टाइप के आपके checks बात की फिर इन्होंने बात की मालतिस ने कि world population है वो आपके बहुत ज्यादा increase होती जा रही है और बहुत rapidly मिलती है लेकिन available food supply है वो आपकी कम मिलती है तो एक तरीके से जो gap है day by day आपका increase हो रहा है तो इन्होंने के देखा आर्ग्यों कि या food supply है वो आपके increase होती है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के थूँ एक से दो तीन दो से तीन इस तरीके से ऐसे period में आपका इस type से आपकी increase होती है तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के थूँ आपकी food supply है वो increase होती है लेकिन अगर population के बात करें तो आपकी geometric geometric progression मिलती है इस तरीके से इस इंटरवल में आपकी increase होती है तो इन में गैप आ गया अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और geometric प्रोग्रेशन दो अलग लग बात यहां पर कह रही है अगर simple words में इसको बात करें तो आपकी food supply है वो आपकी increase इतनी नहीं हो सकती है वो slower rate में होती है लेकिन population हो आपकी बहुत rapidly मिलती है तो rapidly आपकी changement है वो आपकी population मिलती है तो यह बात यहां पर आप जरूर ध्यान दे इसके बाद यह जो आपके जो आपका अगर food supply है वो slower rate में मिलेगी और population है वो आपकी rapid मिलेगी तो आपका जो time to time आपका shortage of food भी देखने को मिल सकता है इसकी वज़े से अगर बात करें तो आपका food है वो आपका law of diminishing return भी इसको कह सकते है law of diminishing return का एक अलग से concept है उसकी बारे में भी बात करेंगे आगे आने वाले वीडियो right अभी जो इनकी according इन्होंने बात की population है वो आपकी increase होती है या तो multiply हो जाती है या आपकी double हो जाती है जो आपका time to time है gap है वो आपका food supply और population के बीच में time to time day by day आपका increase होता जाता है तो day by day आपका increase होगा तो इस होज़े से ये कुछ conditions मिलती है एवन आपके जो food supply है वो आपके कितनी भी increase कर लो लेकिन insufficient रहेगी क्योंकि यहाँ पर जो population है वो आपकी rapid मिलती है बहुती explosion मिलती है तो explode explode होगी तो क्या आपकी कोई भी condition आप कितना भी import कर ले लेकिन फुन चीजों को हम control नहीं कर सकते हैं अभी जो भी इसको हमने discuss किया इसको एक chart के थूभी हम discuss कर लेते हैं क्योंकि वो भी बहुत important है आपको कुछ भी समझ नहीं आया है तो दुभारा समझ आया है कोई दिक् इसमें दो टाइप के आपके रहते हैं तो population growth है वो आपकी geometric progression मिलती है ठीक है और food production है वो आपके arithmetic progressing के coding आपकी increase होती है तो यह इस तरीके से इन्होंने बात की फिर इसके coding आपके जो resultant आपका मिलता है this equilibrium between population and food supply food supply और population के बीच में बहुत gap मिल जाता है equilibrium नहीं मिल पाता इस वज़े से resultant होता है इसको कैसे correct करें यह question आपका important रहता है तो इसको solve करने के लिए इन्होंने रखा positive check यानि कि natural check भी इन्होंने का जो कि earthquake हुआ epidemic हुआ COVID-19 की तरह है जो हमने example दिया आपकी बार हो सकती है flood हो सकती है यह आपकी positive check है जो कि आपकी death rate को आपका increase कर देती है लेकिन preventive measures आपके वह होते हैं जो आपकी birth rate है उसको कम कर दे तो यहाँ पर birth rate को कम करने की बात कर रहे हैं यहाँ पर आपकी death rate को कम ज्यादा करने बात कर रहे हैं तो एक तरीके से जो late marriage अगर होगी तो आपकी birth rate automatic है वो कम हो जाएगी आपकी family planning के बारे में अगर सोचेंगे तो आपकी automatic हो जाएगी तो एक तरीके से यह पूरा आपका इस theory का sum पिलता है तो एक तरीके से आपको यह इस theory को पढ़ने के बाद देखने के बाद आप पूरी theory समझ आई होगी अभी जो हमने अभी अभी बात की दो factors की population के और रिसोर्स है तो आपकी population का factor है वो आपका population रिसोर्स फेक्टर है तो रिसोर्स फेक्टर है वो आपका increase होता है वो एक limit तक होता है ऐसा नहीं कि बिलकुल एकदम हम इसको भढ़ा दें यह भी नहीं होता population के बात करें तो population है वो आपका एक बहुत rapid increase देखने को मिलता है इस time तक आपका नीचे देखें तो आपका कुछ resources से हम काम चला सकते हैं लेकिन अभी हमारे पास resource है वो आपके limited है लेकिन population है वो ज्यादा है तो एक तरीके से यहाँ पर भी condition वो डेवलोप ह हो जाती है आपका gap मिलता है यहाँ पर बात करें तो बै जो production है जो population है वो population तो आपका बढ़ता है ज्यादा rapid मिलता है लेकिन अगर food के बात करें तो food का as such इतना इतना ज्यादा rapid increase नहीं मिलता तो इसके वज़े से जो gap है वो day by day आपका increase होगा तो यह gap ही सबसे बड़ी important ह हमारे लिए problem है इसी को समझाने का यह प्रियास कर रहा है पूरी की पूरी मालताष की theory तो यह मालताष ट्योरी यह इसी इसी एंगल पे सभी चीज़ें बात कर रहा है तो इस method के दूरू आप बिल्कुल समझ गए होंगे अभी कुछ criticism भी है ऐसा कुछ नहीं है कि 100% कोई भ है आपकी रहती है तो population की जो theory है आपकी मालताष की उसके बारे में कुछ से आपकी criticism भी है एनलाइज करने के बाद criticism भी आए सबसे पहला है वह मालताष का एक sexual passion है sexual passion को criticize इन्होंने किया तो एक तरीके से जो criticism किया इन्होंने mix कर दिया मालताष ने mix कर दिया आपकी desire for pleasure and sex त desire of children के बात करें तो यह social instant है इसको और इसको यह दोनों आपकी biological instant है और children एक अलग अंगल से बात चलती है तो इनको mix कर दिया यह आपकी बिल्कुल भी rely नहीं करती तो यह आपका criticism हुआ second point के बात करें तो second point हो कहता है कि आपकी जो population है वो rarely आपकी geometric proportion के बढ़ती है तो एक तरीके से यह multiply हो जाया है अर्थमेटिक progression के तरू यह ऐसा कुछ से नहीं मिलता लेकिन Rarely Rarely किसी country में होसकता है third point के बात करें तो third point यह कह रहे हैं कि जो 25 years के बाद की 25 years में जो double हो जाती है डबल के बात की तो डबल हो जाती है यह आपकी country to country vary करती है ऐसा कुछ नहीं कि हरे country में rely करें तो यह आपकी condition बिल्कुल भी rely नहीं करती है बिल्कुल भी यहाँ पर conditions नहीं बनती है फोर्थ की बात करें फोर्थ point में यह आपका जो theory है वो आपकी जो establish करना चाती थी positive checks के तो positive checks के बात करें तो natural जो भी आपकी कोई भी आपकी flood आ जाती है disaster हो जाती है तो उससे ऐसा कुछ नहीं कि आपके over population region में ही वो condition हो तो अगर आपकी जैसे यूपी है यूपी में ऐसा कुछ नहीं है कि अगर वहाँ पर ही आए तो वो चीज़ें आपकी applicable रहेंगे लेकिन अग अगर आपकी अरणाचल प्रदेश में आ जाती है for example तो वहाँ पर जो आपकी जो population हो कम है इतना नहीं है लेकिन pressure है वो यूपी में जादा है तो यूपी में ऐसा कुछ नहीं है कि वहाँ पर ये आपकी natural calamities या natural disaster happen हो पाएं और उससे population को कम कर सकी तो ऐसा कुछ नहीं है ये positive measure भी चेक भी आपका यहाँ पर ignore किया जाता है फिफ्ट के बात करें फिफ्ट में इन्होंने जो changing technology है आज की आज की दिन technology भी change हो रही है तो इसको बिलकुल भी आपका माना नहीं और इसको deny कर दिया त जो आपके biological limitation of population होती है और कुछ से limit के बाद आपकी जो birth rate हो आपकी कम हो जाती है तो ये conditions आपकी रहते हैं तो ये बिलकुल भी rely नहीं कि बिलकुल भी इन्होंने ध्यान नहीं दिया तो criticism के बात की और पूरा concept की बात की अभी जो आपकी screen पर है ये बहुत important है ये important करें बात ही नहीं कि जो भी आपके educators हैं जो भी persons हैं वो आपके theory को समझागर और diet कर देते हैं लेकिन कुछ हम बात करते हैं तो हाई जो आपके अगर Indian context के बात करें तो Indian context में आपकी rapid increase मिलती है rate है वो आपकी 2.3 per annum के rate के rate से आपकी population है वो आपकी increase हो रही है तो एक तरीक today आपकी green revelation हो गई आपके 1997 से हम 2 million ton आपके food grains हैं वो भी आपके import कर रहे हैं लेकिन फिर भी ये conditions से ये problems हम soul नहीं कर रहे हैं तो इंडिया में ही चीज़ें आपकी face मिलती हैं और बहुत implement होता है standard of living के बात करें तो another indicator है तो ये Indian का जो Indian context के बात करें तो पूर standard हमारा मिलता है 39% हमारा जो people हमारे people है वो BPL है तो below poverty line के under आपके आते हैं 39% persons तो एक तरीके से ये भी आपका यहां पर important है life expectancy rate के बात करें तो वो भी आपकी poor है वो पूर इस वज़े से है क्योंकि आज के इंडिया आज के इंडिया के बात करें तो आपकी average life है वो आपकी 60 years है वो जो क आपकी comparative other nations के बात करें तो आपकी बहुत ही comparative कम है तो एक प्रेके से life expectancy rate है वो आपकी इंडिया में बहुत कम है बर्थरेट की बात करें इंडिया में तो 30 per thousand 30 per thousand आज भी मिलती है और जो कि बहुत हाई है तो यह high death birth rate है वो आपकी बहुत है और आज के दिन भी आप जो high birth rate ह है वो इतना नहीं चल रहा है फिर भी हम preventive checks जैसे कि family planning है वो आज भी इतना popular नहीं हुआ है और यह conditions आपकी इंडिया में मिलती है right six point के बात करें तो आपकी death rate है वो भी आ ही है 11 per thousand 11 per thousand आपकी death rate मिलती है floods है disease है hunger है यह आपकी full control नहीं कर पा रही है अभी भी marriage है वो आपकी universal phenomena है यहां इंडिया में आपकी जो early marriage है वो आपकी एक social evil भी बनी हुई है तो एक तरीके से यह बात भी यहां पर implement बिल्कुल भी नहीं होती है जो high growth rate of population यह conditions मिलती है अगर पूरा कपूरा इसको conclude करें इस theory को हम conclude करें conclude करने के बाद देखें तो maltis की theory है वो आपकी find मिलती है आपकी Indian roots में Indian economy roots में मिलती है और extraordinary emphasize हमारा जो आज बना है family planning के लिए Indian planning में भी आप देख सकते हैं कि family planning के हम बात कर रहे हैं तो कहीं न कहीं हम यह भी कह सकते हैं कि maltis का जो भी theory है वो implement आपकी Indian context में मिलती है तो यह theory आपके Indian context में हैं और कुछ से percent आपकी मिलती है, rely करती है तो आपकी criticism और आपकी Indian context की और आपकी पूरी theory हमने discuss की आपको बिलकुल है better understanding मिली होगी है और यह चार्ट है यह चार्ट आपको बहुत benefit है तो इसकी screenshot भी लह सकते हैं दूसरा इस चैनल पे जो आपकी जो भी यह discuss कर रहा हूं इसके PDF पे आपके साथ share कर दूँगा तो वह भी आप download कर लें और यह आपको चार्ट बहुत important रहने वाला है तो यह वीडियो आपको कैसे लगी बिलकुल बताएं और ज्यादा ज्यादा like button दबा दिया करें कोई आइतना दम नहीं लगता दोस्तों आपको पता है कि जो वीडियो बनाने में content को देखने में और दू of cost तो उसको आप support करें और आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब और उसके साथ साथ बैल बैल आइकन का बिलकुल भी ना दबाना भूलें और बैल आइकन ओन कर लें ताकि जब भी मैं update करूं जब भी मैं video upload करूं तो आपको मिल सकें दूसरा चैनल भी हमा आपको वीडियो मिलेगी तो 9 एम पर आप इस चैनल पर विजिट चरूर करें तो आपको पता है कि कल का surprise क्या है कल की वीडियो क्या रहेगी तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना देखना ठीक है तो निवाद चैनल